दिल्ली से इस वक्ती सूचना के बाद सुरक्षा एजंसी अलाट हो गई है, होटल के आसपास पैरा मिलिटरी फोर्स तैनात कर दिया गया है, दिल्ली के पहाड गंज का मामला है जहाँ एक होटल में 70 से जादा पाकिस्तानियों के रुके होने की खबर मिल रही है, यही वो हो पाकिस्तानी नागरिक रुके हुए है, जिसके बाद दिल्ली पुलिस की घुपया एजंसी को जिस सुचना मिलती है कि राजधानी दिल्ली के पहाड गंज के होटल टुडे इंटर्नेशनल में सत्तर के करीब पाकिस्तानी नागरिक रुके हुए हैं जिसके बाद दिल्ली पुलिस तुरंत हरे सत्तर लोग पाकिस्तानी नागरिक बताए जा रहे थे ये दरसल एक पाकिस्तानी डेलिकेशन है जो पाकिस्तान से भारत हजरत निजाम उदीन की दरगा में आया हुआ था अब बड़ी बात यह है कि जब इतना बड़ा डेलिगेशन पाकिस्तान से देश की राजधानी दिली में आया है इस सुचना के बाद दिली पुलिस के महकमे में में एक हड़कम मज़ गया था कि 70 से ज़ादा पाकिस्तानी नागरिक आखिर देश की राजधानी में है और दिल्ली पुलिस को इस चीज की सूचना नहीं है आलगी गनीमत यह रही कि जो लोग थे यह एक डेलिकेशन था जिसकी वज़े से कोई खत्रा इनसे नहीं है लेकिन अगर यह कोई खत्रे का निशान होता और सत्तर पाकिस्तारी नागरिक देश की देखना यह होगा कि फुलिस की जो जाच होगी इन नागरिकों को लेकर वो किस मोड़ा अब